Tej Pratap को कितना उनकी पार्टी उनको सीरियस उनकी बातों को लेती है, ये पूरे बिहार की जनता जानती है। और उनके पार्टी के लोग भी जानते हैं कि tej pratap की वैल्यू कितनी है। देखे होंगे कि जब नीतीश जी हमारे पार्टी में आए थे, गठबंधन में आए थे, तो तेजस्वी जी कहे थे कि खेला होगा बिहार में, सत्रह विधायकों को हम तोड़ लेंगे जेडीयू।
नमस्कार, आप देख रहे हैं DTW 24 news. मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हम मौजूद हैं BJP कार्यालय में। हमारे साथ बात करने के लिए BJP के प्रदेश प्रवक्ता पूनम सिंह है। अब इनसे ही बात करते हैं। देखिए, अभी अभी ब्रेकिंग न्यूज आई है कि पशुपति पारस को इंडिया महागठबंधन भी अपनी पार्टी में लाने से इनकार कर रही है। पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक चल रही थी। जैसे ही बोर्ड की बैठक खत्म होती है, पत्रकारों ने सुनील सिंह से कहा कि पारस जी का क्या महागठबंधन में आप लोग स्वागत करते हैं, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि उनके लिए कहीं जगह खाली नहीं है। साथ साथ शक्ति सिंह यादव भी म-, अपने पार्टी में लाने से इनकार कर रहे हैं। लेकिन राबड़ी देवी यानी सुनील सिंह अगर नकार रहे हैं तो कहीं ना कहीं राबड़ी देवी का ये शब्द है। लेकिन कल जो है tej pratap yadav सबसे पहले बयान देते हैं, जैसे ही केंद्रीय मंत्रिमंडल पद से इस्तीफा देते हैं पारस जी, तो उन्होंने कहा tej pratap yadav कि उनका वेलकम है, इनको तो पहले ही इस्तीफा दे देना चाहिए, हमारी पार्टी में उनके लिए दरवाजा खुला है। तमाम विषय पे बात करने के लिए बात करते हैं पूनम सिंह से। क्या कहिएगा, नकार दिए हैं सुनील सिंह?
देखिए, सुनील सिंह हो या राबड़ी देवी जी हो, ये दोनों का ब-, भाई बहन का जो मिलाप है, ये दोनों का बयान एक ही हो सकता है। या तो सुनील सिंह कहे हैं तो राबड़ी देवी कहलाने का काम की है। और tej pratap को कितना उनकी पार्टी उनको सीरियस उनकी बातों को लेती है, ये पूरे बिहार की जनता जानती है। और उनके पार्टी के लोग भी जानते हैं कि tej pratap की वैल्यू कितनी है। और रही पारस जी की, तो पारस जी ने इस्तीफा दिया है, सबको अपनी बात रखने की स्वतंत्रता है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस तरह से ढाई साल उनको केंद्र में कैबिनेट मंत्री बनाकर कर मान सम्मान देने का काम किया है, वो भारतीय जनता पार्टी ही सम्मान देने का काम कर सकती है, क्योंकि और किसी पार्टी में लोग सम्मान नहीं दे सकते हैं, सिर्फ अपने परिवार को ही बढ़ा सकते हैं, परिवार को ही सम्मान देने का काम करते हैं। लेकिन माननीय नरेंद्र मोदी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास लेकर चलते हैं और सबको सम्मान देने का काम करते हैं।
ऐसा तो अभी पशुपति पारस इस्तीफा तो दिए थे, लेकिन ऐसा तो उन्होंने अभी तक कोई बयानबाजी नहीं की थी कि हम राजद में जा रहे हैं या फिर एनडीए पद से इस्तीफा दिए, ऐसा तो उन्होंने नहीं कहा। तो राजद वाले अपने आप खिचड़ी परोस रहे थे क्या थाली में कि पारस जी आ जाएंगे? जो आज सुनील सिंह जवाब दे रहे हैं कि उनके लिए जगह खाली नहीं है, साथ साथ शक्ति सिंह यादव भी कह रहे हैं।
देखिए, राजद के लोग क्या नहीं कहते हैं, उनके तेजस्वी जी बोल देखे होंगे कि जब नीतीश जी हमारे पार्टी में आए थे, गठबंधन में आए थे, तो तेजस्वी जी कहे थे कि खेला होगा बिहार में, सत्रह विधायकों को हम तोड़ लेंगे जेडीयू का और बाकी सत्रह जो बचेंगे BJP में मिल जाएंगे। ये लोग तो खेला खेलने की बात ही करते हैं। जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनाने का ऑफर दे रहे थे, क्या निष्कर्ष निकला? तो ये लोग कितना भी कोशिश कर ले, जो भाजपा में है, एनडीए गठबंधन में है, वो साथ है और साथ रहेगा और चौबीस और पच्चीस का चुनाव साथ लड़ने जा रहे हैं।
तो क्या है, अभी तो केंद्रीय मंत्री मंडल पद से इस्तीफा दिए हैं, तो क्या लगता है उन्हें कहीं ना कहीं विश्वास है कि कहीं नरेंद्र मोदी उन पे दया करेंगे, मोह करेंगे, एक एक टिकट दे देंगे?
देखिए, उनको विश्वास है तभी तो उन्होंने नरेंद्र मोदी पर विश्वास जताए हैं। और माननीय नरेंद्र मोदी जी सबका साथ, सबको ख्याल रखते हैं, उनका भी मान सम्मान भारतीय जनता पार्टी में है, एनडीए के साथ है, उनका सम्मान होगा, धैर्य करें।
ये थी हमारे साथ पूनम सिंह जो अपनी बातों को साफ शब्दों में कहा, जिस तरह से सुनील सिंह कहे हैं कि पशुपति पारस के लिए राजद में कहीं जगह नहीं है, तो यानी कि पशुपति पारस तो ऐसा भी नहीं कहे हैं कि हम राजद में आ रहे हैं, अनुमान लगा रहे हैं लोग कि आएंगे तो अनुमान लगाने से पहले ही उनका जो मन है तोड़ देंगे, कहीं जैसे एनडीए गठबंधन ने तोड़ा है, किनारा किया है। फिलहाल हमारी खबर में इतना ही। आप लोग देख रहे थे DTW 24 news। धन्यवाद।